Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए आधे कप बेसन और सूजी से बनने वाले एक ऐसे चटपटे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना तो बहुत आसान है ही और ये बहुत ही कम ऑयल में बन जाता है। तो आइए इसे बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक बाउल। बाउल में मैंने ऐड किया है हाफ कप बेसन और साथ में मैं ऐड कर रही हूँ हाफ कप रवा। तो ये बारीक वाला रवा है, आपके पास अगर मोटा हो तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड किया है, एक छोटी चम्मच सादा नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। इससे हमारे नाश्ते का कलर बहुत अच्छा आएगा। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी मैंने लिया है यहाँ पे एक कप पानी। तो पहले हम एक कप पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके ही हम ऐड करेंगे ताकि गुठलियाँ ना बने। और इसमें पानी का जो मैं मेज़रमेंट बता रही हूँ फ्रेंड, उसे आप ज़रूर से ध्यान में रखें। यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे ढाई कप पानी। तो अभी मैंने एक कप लिया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी मैंने फिर से एक कप लिया है और उसे भी डाल के मैं मिक्स कर लूँगी। तो इसका हमें गाढ़ा घोल नहीं बनाना है क्योंकि हमें इसे पकाना है। और अभी देखिए ये अभी गाढ़ा है तो हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप पानी और। तो यहाँ पे हाफ कप भी पानी मैंने ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि जब हम इसे पकाएंगे तो ये पानी बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए हमें गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं रखना है। और अभी ये मिक्स हो चुका है तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। इसे डाल के आप मिक्स करके पाँच मिनट के लिए साइड पे रख दें ताकि ये फूल जाए। और अभी मैंने लिया है यहाँ पे एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने ली है दो चम्मच ऑयल। कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ दो छोटी चम्मच तिल। तो ये वाइट वाली तिल है और अगर आपको तिल पसंद नहीं है तो आप जीरा डाल सकते हैं इसके जगह पे। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच राई, एक छोटी चम्मच अजवाइन, क्योंकि हम बेसन से ये नाश्ता बना रहे हैं तो डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और इसे हम थोड़ा सा चटकने देंगे। और यहाँ पे ये चटक चुकी है सारी चीज़ें, तो मैं ऐड कर रही हूँ दो से तीन हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट किया है। इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद मैंने ऐड कर दिया है इसमें प्याज। तो यहाँ पे मैंने ये तीन चम्मच प्याज लिया है, जो घर में हम नॉर्मल चम्मच यूज करते हैं उसी का मैं माप ले रही हूँ। और साथ में तीन चम्मच मैंने कैप्सिकम लिया है जिसे बारीक टुकड़ों में ही कट किया हुआ है। इसे भी थोड़ा सा भून लिया है। और अभी एक छोटे साइज के गाजर को मैंने ग्रेट करके लिया है। एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ मैं। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं, अदरक रखें सिर्फ। और अभी हम इन सब चीज़ों को एक साथ भूनेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। सब्जियों को हमें बस दो मिनट ही भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और आधी छोटी चम्मच नमक ऐड की है मैंने, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, और इसे भी हम साथ में भून लेंगे क्योंकि नमक हमने घोल में भी ऐड किया है तो सब्ज़ी के हिसाब से ही सिर्फ आप नमक ऐड करें। और अभी जो हमने घोल बनाया था उसे मिक्स करेंगे पहले और हम इसमें ऐड कर देंगे क्योंकि ये थोड़ी सी जम भी जाती है। घोल को डालने के बाद आप गैस की फ्लेम को मीडियम रखें फ्रेंड्स और इसे आप कंटिन्यू चलाते रहें। अगर आप रुकेंगे तो इसमें गुठलियाँ हो जाएंगी, तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी रुकना नहीं है फ्रेंड्स। ये जो हमने घोल रखा है ये तीन से चार मिनट में डो के फॉर्म में आ जाती है। और यहाँ पे देखिए ये गाढ़ा हो रहा है, तो इस टाइम पे मैंने ले लिया है हैंड विस्क और इसे मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और आप देख रहे हैं कि इससे एक स्मूथ डो हमारा बन रहा है। तो अभी इस टाइम पे मैंने एक कप भर के हरा धनिया लिया है और वो मैंने इसमें ऐड कर लिया है और इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप मेजरमेंट के लिए कोई भी एक बाउल या ग्लास ले लें फ्रेंड्स, उसी से आप सूजी, बेसन और पानी का माप लें। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड तीन से चार मिनट ही हुए हैं और ये हमारा डो रेडी हो चुका है और एकदम स्मूथ है, बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है। तो अभी इसे निकालने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे एक कांच का मोल्ड, जिसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है ताकि हमारा जो नाश्ता इसमें जमे तो आसानी से निकल सके। इसके जगह पे आप चाहें तो थाली में भी इसे जमा सकते हैं जो आपके घर में अवेलेबल हो फ्रेंड्स। और अभी मैंने सारे डो को इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छे से फैला लेंगे। और फैला के इसे आप देखें अपने हिसाब से इसे रखें जितना मोटा आप बनाना चाहते हैं। यहाँ पे मैंने इसे इतना मोटा रखा है, अगर आप पतला बनाना चाहते हैं तो इसे और फैला दें। और इसके ऊपर मैं अभी थोड़ा सा तिल स्प्रिंकल कर रही हूँ और स्प्रिंकल करने के बाद आप स्पेचुला से इसे थोड़ा सा प्रेस कर दें ताकि ये दब जाए उसके ऊपर, जब हम तले तो ये निकले नहीं। और अभी आप इसे फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए रख दें ताकि ये सेट हो जाए। और अगर काउंटर टॉप पे ही रख रहे हैं तो आधे घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें, वहाँ भी सेट हो जाती है। तो मैंने इसे फ्रिज में रखा था पंद्रह मिनट के लिए और ये बहुत अच्छे से सेट हो चुका है, देखें आप। तो यहाँ पे मैंने इसके किनारे को कट किया है और चाकू जो है वो हमारा एकदम क्लीन निकला है, मतलब हमारा जो नाश्ता है वो बहुत अच्छे से पका था और सेट भी हुआ है। तो अभी हम इसे स्क्वायर शेप में कट करेंगे। आप अपने हिसाब से जैसा शेप रखना चाहते हैं फ्रेंड्स वैसा रख सकते हैं। आप इसे पहले से ऐसे फ्रिज में बना के रख सकते हैं, जब कोई गेस्ट आने वाले हों तो आप उस समय इसे फ्राई करके सर्व करें। और यहाँ पे इसे मैंने कट कर लिया है और आप देखिए ये ईज़िली निकल जाती है, बिल्कुल भी टूटती नहीं है। और अभी हम करेंगे इसे फ्राई। उसके लिए मैंने यहाँ पे पैन में ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए और ऑयल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो इस टाइम पे जो नाश्ता बनाया है हमने वो ऐड करेंगे इसमें। गैस की फ्लेम को हाई रखें फ्रेंड, ऑयल को भी आपको अच्छे से गर्म करना है। और एक मिनट तक आप इसे रखने के बाद ऐसे ही रहने दें। जब नीचे से ये गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद आप इसे पलटें।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे अभी पलट रही हूँ। तो सारे साइड से ऐसे ही घुमा के हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे और तीन से चार मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है और आप इसका कलर देख सकते हैं कि फ्राई होने के बाद ये कितनी टेस्टी दिख रही है। आप चाहे तो एक चम्मच ऑयल में भी इसे ऐसे ही तल के खा सकते हैं, तब भी ये उतनी ही टेस्टी लगेगी। तो आप इसे धनिए की चटनी या फिर टोमेटो सॉस जो भी आपको पसंद है उसके साथ इसे इंजॉय करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.